नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Sangeeta tyagi vlogs में। उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से लेके आ गई हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल के यूनिक से टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपकी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर से कीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो तो आज की हमारी फर्स्ट टिप है नैपकिन्स को लेकर। तो नैपकिन्स का यूज़ तो हर घर में होता है। तो अगर आपके घर में किटी पार्टी है, बर्थडे पार्टी है या आपके घर में किसी गेस्ट को डिनर पर इनवाइट किया है तो आप इस तरीके से नैपकिन्स को डेकोरेट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से एक ग्लास लेना है और ग्लास में नैपकिन्स को होल्ड करना है। आपको क्या करना है, आपको एक नैपकिन लेना है और हाफ ग्लास के अंदर करना है और हाफ ही ग्लास के बाहर करना है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आपको जो ग्लास है उसमें नैपकिन को डालना है। तो इसी तरीके से आपको एक एक करके नैपकिन को इसके अंदर डालना है। तो देखेंगे आप बहुत सुंदर सा डिज़ाइन बनके तैयार हो जाएगा, जो कि जो भी आपके गेस्ट होंगे वो ज़रूर से पूछेंगे कि आपने कैसे बनाया है या फिर कहाँ से बनवाया है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आप जितनी भी नैपकिन है, जितना भी आपको डाइनिंग एरिया में रखना है तो उस तरीके से आप इसमें ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक एक नैपकिन मैं इस तरीके से डालती जाऊँगी। आप गौर से देखेंगे तो आपको ज़रूर से समझ में आएगा। तो इस तरीके से आपको डालते जाना है। तो ध्यान रखें ये नैपकिन ना श्रिंक नहीं होने चाहिए, आप उनको सीधा करते जाएं साथ ही साथ, जैसे कि आप डाल रहे हैं, और अपने हाथ की हेल्प से हल्का हल्का इनको दबा देना है जिससे कि इनका जो शेप है अच्छे से आ जाए। तो यहाँ मैं एक एक करके सारी नैपकिन्स इसमें लगा दूँगी। तो जितना भी बड़ा आपको फ्लावर या जो भी बनाना है वो ऐसे बना सकते हैं। तो ये बहुत ही सुंदर सी एक डिज़ाइन बन के तैयार हो जाती है, जो कि आप डाइनिंग एरिया में डेकोरेट करके रखेंगे तो देखने में बहुत सुंदर लगेगा और बहुत ऑर्गेनाइज लगेगा। तो यहाँ देखिए सारे नैपकिन्स को मैंने इसके अंदर डाल दिया। उसके बाद आपको हाथ की हेल्प से इस तरीके से प्रेस करना है और ग्लास को ऊपर से इस तरीके से हटाना है। तो ये देखिए एक लोटस शेप में ये सारे नैपकिन्स आ गए हैं। उसके बाद इनको यूज़ कैसे करना है तो आप देखेंगे एक नैपकिन इस तरीके से निकालना है तो बहुत ही इजीली एक ही नैपकिन निकलेगा। तो इस तरीके से आप इसको ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। आई होप ये वाला आइडिया आपको पसंद आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिए हैं उबले हुए आलू। तो आज हम आलू के छिलके का यूज़ करेंगे, आलू का यूज़ नहीं करेंगे। आलू के छिलके का बहुत ही अच्छा सा यूनिक सा यूज़ है, जो कि आप आलू के छिलके को अब से नहीं फेंकेंगे इस यूज़ को देखने के बाद। तो यहाँ पर मैंने दो आलू के छिलके ले लिए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ आलू को छीलने के बाद जो आलू के छिलके हैं उसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा नमक। तो यहाँ पर एक चीज़ का आप ध्यान रखें, काले नमक का यूज़ ना करें, वाइट वाला या फिर जो सेंधा नमक होता है बस वही यूज़ करना है। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इस मिक्सचर को हम कैसे यूज़ करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। तो जो भी आपके चांदी के बर्तन हैं या फिर चांदी की ज्वेलरी है जो कि काली हो गई, आपको क्लीन करनी है, तो इस ट्रिक से आप क्लीन कर सकते हैं।
बहुत अच्छे से काम करती है ये वाला ट्रिक। तो यहाँ देखिए ये बर्तन जो है मेरा एकदम से काला हो गया था, तो इसी को हम करेंगे क्लीन। तो इस तरीके से आप इस तरीके से रब करेंगे तो जो भी गंदगी है, जो भी कालापन है, एकदम से क्लीन हो जाएगा और आपका बर्तन एकदम से नए जैसा हो जाएगा। अब आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ज्वेलर्स के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे ही आप अपनी चीज़ों को क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए बस मैं इसको क्लीन कर लूँगी। ये थोड़ा सा ड्राई हो गया, मतलब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे जिससे कि ये थोड़ा सा आ, पतला हो जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ एक से दो ड्रॉप पानी डालना है। उसके बाद इस तरीके से फिर से हम रब करेंगे। आप देखेंगे धीरे धीरे जो भी आपका बर्तन है या ज्वेलरी अगर आप क्लीन कर रहे हैं एकदम से नई जैसी हो जाएगी। ऐसे लगेगा जैसे अभी अभी आप मार्केट से लाए हैं। तो यहाँ एक गलती आप कभी ना करें चांदी के बर्तन के साथ, जो कि मैंने की थी। ये आप अंदर से ग्लास देख रहे हैं एकदम से काला हो गया। तो इसमें क्या किया, क्या हुआ था, मैंने हल्के से गुनगुने पानी में और खाने वाला सोडा और काला नमक डाल दिया था, जिससे कि एकदम से काला हो गया था। खाने वाले सोडे से काला नहीं होता है, बट काला नमक से काला हो जाता है। तो इसलिए आप इसमें काले नमक का यूज़ ना करें। कभी भी चांदी का कोई भी बर्तन है उसमें काला नमक और खाने वाला सोडा दोनों मिक्स करके कभी नहीं डालना है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। तो यहाँ देखिए बर्तन बातों ही बातों में एकदम से क्लीन हो गया। तो इसी तरीके से आपके जितने भी चांदी के बर्तन हैं या चांदी की ज्वेलरी है एकदम से क्लीन कर सकते हैं। बहुत अच्छे से काम करता है और बर्तन में एकदम नई जैसी शाइन आ जाती है। तो इस तरीके से आपके जितने भी चांदी के बर्तन या ज्वेलरी है उनको क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, पानी से इसको वॉश कर देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने नॉर्मल पानी लिया, बस इसमें हम इसको डाल देंगे और इसको कर लेंगे क्लीन। तो आप देखेंगे कितना गंदगी निकली है, एकदम से जो पानी है वो भी एकदम से काला हो जाएगा। तो यहाँ हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद आप इसको इस किसी कपड़े से ड्राई कर दें। तो यहाँ देखिए बर्तन एकदम से नए जैसा हो गया। तो इसी तरीके से जो भी आपकी ज्वेलरी है वो भी नई हो जाएगी। तो यहाँ देखिए अंदर से भी काला हो गया था, वो भी क्लीन हो गया है। तो आई होप ये वाली ट्रिक आपको पसंद आई होगी। तो चलिए अगली टिप देख लेते हैं, वो क्या है। नेक्स्ट टिप है हमारा इस तरीके के कंटेनर्स को लेकर, जिनके जो मुंह होता है बहुत ज़्यादा छोटा होता है। अब इसमें से जो भी सामान होता है उसको निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो क्या होता है, इसमें ना तो कोई चम्मच आती है, अगर छोटी, बहुत ज़्यादा छोटी चम्मच जो प्लास्टिक वाली आती है उसका यूज़ करेंगे तो वो चम्मच है ना अंदर ही रह जाती है, और बड़ी चम्मच होती है जो नॉर्मल स्टील वाली वो इसके अंदर जाती ही नहीं है। तो आप क्या करें, अगर आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है, अगर आपको इस तरीके के आपके पास कंटेनर हैं और आपको उसमें से सामान निकालना है तो आप क्या करें, चम्मच को उल्टा कर लें। जैसे कि बोला जाता है ना कि घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, ऐसे ही चम्मच अगर सीधी से नहीं निकला तो चम्मच को आप उल्टा करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए इस तरीके से चम्मच को करना है उल्टा और इसमें से जितना भी आपको पाउडर चाहिए आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर बस आपको क्या करना है, डब्बे को थोड़ा सा तिरछा करना है और जितना भी आपको पाउडर इसमें से चाहिए उतना आप निकाल सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट ढक्कन में पाउडर निकालेंगे तो क्या होता है ना, ढक्कन में जो कट्स लगे होते हैं ना, उसमें चिपक जाता है, उससे सारे पाउडर में मॉइस्चर आ जाता है। तो उससे पाउडर जो भी हमारा इसके अंदर सामान होता है उसको ख़राब होने का डर होता है। तो आप इस ट्रिक को फॉलो करके ईजीली इसमें से पाउडर निकाल सकते हैं। I hope ये वाला ट्रिक आपके काम आएगा। तो मैं हमेशा ही अगर अगर इस तरीके के कोई कंटेनर होते हैं तो मैं चम्मच को उल्टा करके ही उसमें से जो भी सामान है निकाल लेती हूँ। तो चलिए अगला टिप देख लेते हैं। अगला टिप है हमारा चीनी को लेकर। तो बारिश के मौसम में या नॉर्मली भी, भी चीनी में क्या है मॉइस्चर आ जाता है, जिससे कि हमें चीनी का मेज़रमेंट नहीं पता चलता, क्योंकि अगर चीनी में हल्का सा भी मॉइस्चर आता है तो सारी चीनी चिपचिपी हो जाती है और फिर अंदाज़ा नहीं होता कि आप कितनी चीनी का यूज़ कर रहे हैं। तो अगर इस तरीके की कोई प्रॉब्लम होती है, अगर आपकी चीनी में मॉइस्चर आ गया है या नहीं आया है, तो भी आप ये वाला ट्रिक फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि कभी भी मॉइस्चर आ सकता है, क्योंकि चम्मच कभी भी हम हल्का सा भी अगर एक ड्रॉप भी पानी का चीनी में चला जाए तो उससे ना पूरी चीनी में मॉइस्चर आ जाता है और चीनी चिपचिपी हो जाती है। तो आपको क्या करना है, या तो इस तरीके का कोई नैपकिन लेना है, तो नैपकिन नहीं है तो यहाँ पर आप किसी कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको क्या करना है, थोड़े से चावल इस तरीके से डालने हैं और इसकी एक पोटली बना लेनी है। तो यहाँ देखिए मैंने नैपकिन का यूज़ किया है, आप कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसकी एक पोटली बना लें और वहाँ पर एक रबड़ लगा दें, मतलब ऊपर इसको बांध देना है। डायरेक्ट आप चीनी में चावल नहीं डालें, क्योंकि क्या होता है ना, चीनी का यूज़ हम व्रत में भी करते हैं तो चावल अन्न होता है तो व्रत ख़राब हो सकता है, इसलिए इस तरीके की पोटली बना लें और उसको चीनी के डब्बे में नीचे डाल दें। तो यहाँ देखिए मैंने इस तरीके की पोटली बनाकर इसके अंदर डाल दी है और इसको आप थोड़ा सा टाई कर दें या फिर रबड़ बैंड लगा दें या फिर धागे से इसको कवर कर दें। उसके बाद जितनी भी चीनी है आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने चीनी इसके अंदर फिल कर दी है। अभी तो चीनी में मॉइस्चर नहीं है, बट अब बारिश आने वाली है तो आ जाएगा इसमें मॉइस्चर, या फिर चम्मच ही कभी हम ढीली डाल दे, गीली डाल देते हैं तो उससे भी मॉइस्चर आ जाता है। नेक्स्ट टिप है, क्या होता है ना, जो चीनी है उसमें चींटियाँ आने लगती हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इसके अंदर दो लौंग डाल देनी है, जैसे कि मैंने पहले भी डाल रखी हैं बट दो लौंग और डाल दूँगी। तो अगर आपकी इतनी चीनी है तो उसमें आप दो से तीन लौंग डाल दें। अगर आपकी ज़्यादा चीनी है तो उसमें जैसे अगर पाँच किलो है तो उसमें सात आठ लौंग डाल सकते हैं। तो यहाँ पर चीनी में मैंने लौंग डाल दी है, तो वो लौंग की जो महक होती है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, तो इसकी वजह से ना चींटियाँ आसपास नहीं आती। नेक्स्ट टिप ये भी देख लेते हैं, अगर आप चावल की पोटली बनाकर चीनी में नहीं डालना चाहते तो इस तरीके के जो पाउचेज़ आते हैं वो भी आप इसमें डाल देते हैं, जो कि गुड़ वगैरह के साथ आते हैं। तो उन्हें निकाल कर जैसे गुड़ ख़त्म हो जाए तो इस तरीके के पाउचेज़ आप इकट्ठा कर सकते हैं। उसके बाद चीनी या फिर जो भी चीज़ें हैं जिसमें आपको लगता है कि बहुत जल्दी मॉइस्चर आ जाता है उसमें ये डाल कर रख दें, ज़रा भी आपके जो भी चीनी है उसमें मॉइस्चर नहीं आएगा। ये सारी चीज़ें ऑब्ज़र्व कर लेती हैं। चावल भी अगर ये नहीं है तो चावल की पोटली डाल दें। I hope ये वाले टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आ रहे होंगे। पसंद आए हों तो एक लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके ज़रूर से बताएं। चलिए नेक्स्ट टिप भी देख लेते हैं।
नेक्स्ट टिप है हमारा इस तरीके के कप्स को लेकर। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने ले लिया है कप और प्लेट। अगर इस तरीके से आप रखते हैं, नॉर्मली हम इसी तरीके से रखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा स्पेस ले लेता है। तो इनको रखने का एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से जितने भी आपके कप प्लेट हैं उनको एक साथ इकट्ठा कर लेना है और कप को इस तरीके से फंसाना है। जो इसका एक हैंडल है उसको दूसरे कप में फंसाना है, जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में, सिंपल इसी तरीके से करना है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आपको इसमें एक के अंदर एक को फंसा देना है, जो भी हैंडल है उसको दूसरे कप में फंसा देना है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आपको करना है, जैसे कि वीडियो में आप देख रहे हैं सेम इसी तरीके से करना है। वीडियो को गौर से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद इस तरीके से जो कि बहुत ज़्यादा स्पेस ले रहा था, अब थोड़े सी स्पेस में ये सारी चीज़ें आ गई। आई होप ये वाले टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। तो चलिए मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड। आई होप आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आए होंगे। पसंद आए हों तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye and take care.